हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो शिरी एजुकेशन आज का जो यह हमारा वीडियो है यह स्पेशल आपने जितने भी 2019 में जैनवरी से लेकर दिसंबर आज तक जितने भी करन्ट अफ्यर्स पढ़े हैं उसमें से जितने भी आपकी न्युक्तियों वाले कोश्चन थे जैसे कि किसी इस वीडियो में आपके चेहर्में वाले के जाएंगे और यह कि जितने भी आपके पंढ़े जुक्तियों वाले कोश्चन कूछे जाने वाले हैं वह सब आपको यह 2 यह 3 वीडियो देख कि याद हो जाएंगे उसके इलावा आपको कुछ पढ़ने की जुरूरत नहीं है न्युक्ति वाले कोशन के लिए यह वीडियो स्पेशल उसके लिए है और जितने भी आपके एक्जाम से सभी एक्जाम के लिए इंपॉर्टन है यह आपके टॉप थर्टी फाइफ कोशन होंगे यह जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि कौन कौन सी न्युक्ति होंगी है दोजा उननीस में जैनुरी से लेकर दिस्संबर तक है ध्यान से देखिएगा और लास्ट में टेस्ट कोशन भी दिया जाएगा जिसका अंसर आपको कम परवाइड करवाया ही जाता है डेली करंट अफेर भी देखा किजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्ण आपको पता है यह इंग्जाम के लिए कितना ज्यादा इंपॉर्ण है उसमें से कोशन जरूर बनते हैं ठीक है सो स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले मैं आपक आपको इसका पीडियाफ चाहिए इस वीडियो का आपको पीडियाफ चाहिए तो पीडियाफ आपको टेलिग्राम चैनल पर मिलेगा टेलिग्राम चैनल का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है या फिर अगर आपके पास टेलिग्रम एप्लिके पढ़ाया है कि यह बैंक के हाली में नए M.D. और C.E.O. बने थे तो उनका नाम अपको बताना इस कोशन में तो वह है रवनीत सिंग गिल तो कि अपकी यहां पर अपको पताने जी सिंगल के मांपुश्यर्मन का नाम याद का और नहीं कोशने हैं यह कुछ इंपॉर्ट बात आपको इस कोश्चिन के बारे में याद रखनी है और सेकिंड कोश्चिन है कि मलेशिया के नए राजा कौन बने है तो हाली मलेशिया के नए राजा भी बने है तो उनका नाम है सुल्तान अब्दुल्ला डी ऑप्शन आपका सही है अगर आप मलेशिया के बारे में उससे पाइस देख लिए यह जो पिच्छर में दिखाए यह हैं सुल्तान अब्दुला या फिर अब्दुल्ला अल-खल्ड है मलेशिया यहां पर मलेशिया के कैप्ल कवाला लुंपूर जब करण्टेपिर आपको पढ़ाया जाता है तो मिलेशिया क तो मेलेशिया के प्राइब मिश्टर है महतीर मुहमध और करंसियर रिंगित ऑजय के नहीं किन्सिट को यह से नए सीयो निक्त किया गया तो नाम है रोन जोए दत को हाल ही में इंडिगो का नए CEO बनाया गया है अब यहां पर एक चीज पता हूं चीज इंडिगो के बारे में देखे टूद पॉइंट पढ़ना है फालतों की चीज़े नहीं लेर्न करना है जितने एक्जाम से पूछा जाता है उतना ही लेर्न करना है तो नहीं के प्रेजटेन्ट का नाम यादर रखने हैं तो इंडिगो के प्रेजडेन्ट है अदीते घोष प्रेजडेंट्ट है और चेर्मेन का कि रहुदे का नाम याद रखने है या नाम है m दमोदर और इसके बस TOO नाम अभी बता है मैंने तो रोन जोए दत यह कुछी बाते हो गई इस question के बारे में और अगला important question है आपका कि लक्षमी विलास bank के MD कौन बने है तो लक्षमी विलास bank के MD बने है पार्थ शार्थी मुखर जी बी option आपका सही है पार्थ शार्थी मुखर जी को हाली में लक्षमी विलास का MD विनाया गया है 2019 में अगर आप लोग 2019 में कोई भी competitive exams देने जा रहे हैं तो यह questions आप लिए बहुत ही important है बार-बार आपको बता रही हो PDF मैं दे दूंगे आपको आंसर भी टिक कर दूंगे वहां से आप लोग देख लीजिए अब यहां पर जो important term आपको पता जी वह है लक्षमी विलास बैंक तो देखिए लक्षमी विलास बैंक इसकी स्थापना 1926 में है और लक्षमी विलास बैंक का हैड़ कोड़ जो ही चिन्नई में है तमिल नाडों के अंदर ठीक है नाम है राजीज चोपरा सी ऑप्षिन आपका सही है ताकि आपको ज्यादा क्लियर रहे है साथ में पिक्चे में दिखा जाए यह है राजीट चोपरा जी में नहीं नहीं सिसके बारे में यहाँ पर देख लीजिए एंस स्थापना कब हुई है तो स्थापना 1948 में हुई है एक्ता और अनुशाशन और अगला कोशन है कि मालदीप में भारत का राज़ुत किसे बनाया गया बहुत ही इंपॉड़न है तो मालदीप के अंदर भारत के राज़ुत हाली में बने हैं उनका सधिपानानाम है सुंजय सुधीई बी आपके से सधिपों चैस備 सधीर यहां में मालदीप में भारत की तरफ से राज़ुत बने का निकती जो कि आपको याद रखनी है तो मालदीप के कैपिट मैं मिम मन खुदिफ माली में रूफ्या और उसके और प्रेज्डेंट का नाम या था प्रेजिन है लेटेकर किने विख्षी कुमार रशी कुमार शुक्तला यानिक Orshin ओप dairy कुमार जीन हाली में सीबी इसके बारे में आपको पता हुआज़ी स्टापना 1941 में हुई हैसी ये कुछ इसका नीटली में हैं ये कुछ इंपॉर्ड बात है सिब्शाय के किया गया है तो कलंबिया गंडराजी में भारत की रख से जो राज़ुत बने हैं उनका नाम है राजीव रंजन क्या नाम है राजीव रंजन सी आपकर सही है कोलंबिया गंडराजी के बारे में पिर तो आपको नोट करना ही होगा यहां पर तो देखें यहां पर है कोलंबिय को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में निक्त किया गया तो बीस मुबारक जी जो है यह देखिए जो पिक्चर में दिखा गी है यह हाल ही में होंडुरस होंडुरस गंडाजी यह एक देश है अपने पहली बार नाम सुनाओगा वैसे मैं आपको पढ़ाया और करन्सी है लैंपिरा क्या करन्सी है लैंपिरा और प्रेजेंट का नाम है जुआन और लाडो हरांदेज यह कुछ इंपॉर्ण बाते हैं ओंडुरस देश के बारे में एकसर वही देश पूछे जाते हैं जो हमें लगता है कि पहली बार सुने हुए जैसे यह होंडुरस तो नेपाल की सिटार से नेपाल की सींटिवाटम की तरफ से हमारे भारत में जो उनकी अमबेज़़स बनके आए हैं इंका नाम है निलमबर अचारे पिछ द भारत में ऊदो होता है भारत की तरफ से किसी देश में जाते हैं अम्बेस्टर बट यह नेपाल के पूर्व कानून मंत्री भी थे अब भारत में नेपाल के तरफ से राजू थे यहां पर नेपाल के बारे में आपको नोट करना होगा यहां पर नेपाल के कैपिटल काठमांडू और करंसी नेपालीज रुपी और प्रेजिट का नाम याद रखने तो प्रेजिट है विद्ध्य देवी भंडारी और प्राइमिस्ट घडगा प्रशाद ओली बहुत बाइब बता चुक हुआ अब तक तो रट चुका होगा नेप प्रेजबाल के बारे वे अमेरिका के बारे में कोमन से देश जो कि आपको रटे हुए है ठीक है फिंगलस पे आपको पर नेस्ट कोशन भारती को किस बैंक के CEO के रूप में युप्या गया है तो पीवी भारती जो है यहां ही में कॉर्प्रेशन बैंक बैंक ली ओप्शन और हैं और अगला कुछ ने को किसे बहुत के राज़ दोत के रूप में बैंकि यह नियुट के रूप में या दिय कुछछ किser नियुट चाहर में भारत के राज़द दॉत बने ही है यहां पर है अर्जंटीन आपका और ब्रियोंस आयर करतीनिया पै cheating का में आपको लोकेशन याद रखनी अर्जंटीना कहां पर है अगला कुछ जुआन गाइडो को किस देश के राष्ट्र पती बनाया गया है तो जुआन गाइडो यह हाल ही में बैंजुएला के नए राष्ट्र पती बने हैं यहाँ पर आपको बैंजुएला के बारे में बताती है यहां पर एक के पिटल है करका करणशी है पैट्रो और प्रेजिट का नाम है जुआन गाइडो अभी बताया है मैंने नए प्रेजिडंड बने जुआन गाइडो यह इंपांट बात याद रखने हैं वाल्जुएला से और नेक्स कुछ ने किसे हाली में नागरीक उड्यान सचीव ने उक्त किया गया है तो नागरीक उड्यान सचीव हाली में बने है परदीब सिंग खरोला यह उप्षन आपका सही है ये जो पिच्चे में दिए हैरी है परदीब सिंग खरोला जी यह हमाले नागरिक उडेल सचीव बने सचीव का नाम बता दिया मैंने नागरिक सचीव कहन बने है बड़ आपको यहां पर हमारे नागरिक उडेल मंतराले के मंतरी कौन बने है यह भी याद रखना है तो नागरी कुडेन मंत्राले के जो मंत्री बने है उनका नाम है हरदीप सिंग पूरी क्या नाम है हरदीप सिंग पूरी इनका नाम आपको याद रखना है हरदीप सिंग पूरी मंत्री है और सचीव है परदीप सिंग खरोला अगला कोशन हाली में किसे विश्व बैंक यानिकी वर्ड बैंक के अध्यक्ष पर मनोरित किया गया है तो विश्व बैंक के जो अध्यक्ष बने है उनका नाम है डेविट मलपस यानिकी सी ऑप्षन आपका सही है यह पिच्छ में जो दिखाई ही है डेविट मलपस जी वर्ड बैंक का हैड़कॉर्टर वाशिंग्टन में और अध्यक्ष का कहना में डैविड मलपस यह कुछ इंपॉर्ट बाते हो गई आपकी वर्ड बैंक से रिलेड़िड अगला कोशन है किसको भुटान में भाग के राजूद नुक्त किया गया है तो भुटान में भाग की जो राजूद बनी है उनका नाम है रुची का कमबोज यानि की ए ऑप्षन आपका सई है पिच्चय में दिखाई दे रही है यहां रुची का कमबोज जी यहां पर कोशन में आपको भुटान के बारे में नोट करना होगा तो यहां पर है भुटान कैपिक्टर है थिमफू शुना गया है तो उस देश का नाम है मिस्त्र यानि की इजिप्ट भी आप लोग वोलते हैं यह अप्शना का सही है यह देखे जो पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं यह हैं अफ्रीकी संग के अध्यक्ष जो की इजिप्ट के राष्ट्रपती भी है और इन्हें अफ्रीकी स आठीक्ष बनाए गए हैं यहाँ पर अफ्रीकी संग यानि कै की यूनियन के बारे में पतांचित अफ्रीकन यूनियन की सथापना याद रखनी है तो यह कुछ इंपरूंटन बाते आपको इस कोशन के बारे में याद रखने हैं आप दो कौशन देख के समझे ग değer जाए होंगे कि कितने ज्यादा इंपॉर्ण आपके लिए और अगरा कोशन है किसे हाली में नया चुनाव अयुक्त किया गया है तो नए चुनाव अयुक्त जो बने हैं उनका नाम है सुनील चंद्र इसी ऑप्षिन आपका सब्सक्राइब देखिए जो पिछे में दिया है य चीफ इलेक्शन कमिशनर जो है उनका नाम है सुनील अरोडा क्या नाम है सुनील अरोडा इनका नाम भी आपको याद में सुनील अरोडा का और सुशील चंद्रा का अगला इंपॉर्ण कोशन है किसको सी बीडीटी के अध्यक्ष न्युक्त किया गया है तो सी बीडीटी के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है PC Modi, यानि कि C option आपका सही है, PC Modi का पूरा नाम सबसे पहलता है, नोट कर लीजी, इनका पूरा नाम है परमोध चंदर Modi, क्या नम है, परमोध चंदर Modi, पिच्चे में जो दिखा लिए है PC Modi जी, CBDT के नए अध्यक्ष जुक्त किया ग अगला कोशन देख लेते हैं आज का, अगला कोशन है AIBA के Athlete Foundation के अध्यक्ष कौन बने तो AIBA, इसकी फुल्फॉम है International Boxing Association के फुल्फॉम है International Boxing Association और इसके अंदर एक Athlete Foundation होती है, उसके अध्यक्ष बने है हाल ही में आजे सिंग जी, D option आपका सही है, जो पिच्चे में AIBA के Athlete Foundation का अध्यक्ष बनाया गया है AIBA, यानि की International Boxing Association इसके बारे में नोट किजिए स्थावनाद के 1946 में होई है, हेड़कॉट इसका लोसाने में है, और इसके प्रेजिदेंट है, गफूर नाकिमू, यह आपको याद रखना है AIBA के बारे में, नेक्स कोशन है, WFI के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है, WFI यानि की Wrestling Federation of India, यहाँ पर नोट करने है, तो Wrestling Federation of India के अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है Bridge Bhushan Sharan Singh के नाम है, नेक्स कोशन है, साओधी अरब की तरफ से दूसरे देश में जो राजदूद बनी है, यह बनी है, अमेरिका में साओधी अरब की तरफ से राजदूद, D option आपका सही है, और इनका नाम क्या है, राजकुमारी रीमा बित बंदार बिन सुल्तान, इन्हें हाली में साओधी अरब की तरफ से अमेरिका में राजदूद बनाएगे, इनका नाम याद रखने हैं तो, अगला कुशन हाली में सुडान के नए परधान मंत्री कौन बने हैं, तो सुडान के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, उनका नाम है अब्दुल्ला हमदोग क्या नाम है अब्दुल्ला हमदोग डी आपका सही है, आपको बता दू कि 2019 में, 2019 में, सुदान में नहीं को मतहशन फ़र प्रेजिदंट है फब्रकाशी कि वियुकces नेक्स्कोशन है मुहम्मदु बुहारी किस देश के राष्टर पती बने है तो मुहम्मदु बुहारी हाल ही में नाइजीरिया यानि की बी आपका सही है नाइजीरिया के नए प्रेजिडेंट बने है अगला कोशन हाल ही में एन बीटी एन बीटी का चेर्मेन किसे निक्त किय गोवेंदी श्रमा जी इन्हें हाली में नंबीटी का चेर्म बनाया है यह नंबीटी के फुल पर्म है नेशनल बूख ट्रस्थ और बारे में और याद रखना थो नंबीटी के इस थाप में स्थाव में नाइन फिफ्टी सेवन में हुई है और NBTC का जो एड़्ड कारण नहीं यह डैली में यह हो गया NBTC के बारे में जो कि आपको नोट करना है नेक्स्ट चुछन है NCBC का अध्यक्ष किसे नियुक्ष किया गया है अध्यक्ष बैंने नाम है भगवान लाल सहनी क्या नाम है भगवान लाल सहनी दी आपका सरिये जो पिछे में दिखा ही है और स्थाफन नचर्थ और है सेनेगल के नए President बने सेनेगल के प्रेजिन के बारें गधिस्टेरश के बारे हैं इसकी क्याया करंसी है वेस्ट अफ्रीकन से फेट फ्रेंक प्रेजिनेट है में के सेल अभी बताया है प्राइमिस्ट है मोहमेद डियोनी यह कुछ इंपार्ण बाते आपको यादने सेनिगल देश के बारे में अगला इंपार्ण कोशन है अजीस सिंग को किस राजी का पहला लोका युक्त नामित किया बनाया गया इन्हें बहुत ही इंपार्ण है तो अजीस सिंग जी यहाली मे सभग सिटे 21 कि सभग सिटे 10 विधान सभग सिटे 147 है रोज रिपीट कर थी हुं मैं औरी सा के अंदर फोक डांस है खूमरा और 6 नैशल पाख है भीतर कहनी का नैशल पाक यह कुछ इंपार्ण बाता है आपको नोट करने जाए अगला कोशन हाली में बार्क का निर्धेश सेंटर क्या फुर्ट में भाभा आटामिक रिसर्च सेंटर और बाग का हैड़ कोड़र आपको बताइए मुंबई में है स्थापनेश की 1954 में होई है डीजी का नाम भी बताया में अजीत कुमार मोहंती जी एके मोहंती भी कहते हैं और अगला टॉप कोशन है आपका कि सौधी सौधी अरब में भात का नया राजदूत किसे बनाया है तो सौधी अरब में भात का जो राजदूत बनाया गया उनका नाम है औसाफ सयद सी ऑप्शन आपको सही है जो पिच्छों में दिखनी है औसाफ सयद जी यहां पर आपको सौधी अरब के बारे में नोट करना होगा तो यहाँ पर है सौधी अरब इसकी capital रियाद currency सौधी रियाल और किंग का नाम है सल्मान सल्मान और सौधी अरब ठीक है सौधी अरब के बारे में इतना याद रखने है आपको next question है मेंगसिको में भारत के अगले राज़दूथ किसे बनाएगए तो मेंगसिको में भारत Löpizwe तो अगला इपॉर्ण कोशन है किसे हाले में ञेकन नए महिंत की जो नहीं मै नहीं मोदम है क्रेका जो पिच्छ हम जी एदिया में फिलिस्तान का नया पीम बना रहे हैं फिलिस्तान के बारे में आप नोट कर लिजिए आप लो यहां पर है फिलिस्तान इसकी कैपिटल है यहां पर जूम करके दिखाएंगे यहां पर फिलिस्तान यह जूम करके आपको दिखाएंगे इसकी कैपिटल है रमाला और दो कैपिट और एक इस्ट जरुस्तलम भी है प्रेजिडेंट जो हम का नाम है मोहमदु अबास और प्राइमिस्ट है मोहमद सत्य यह कुछ ही पूंड वात आपको याद आखिने है कि फिलिस्तान के बारे में नेक्स कोशन है आशु खुलर को किस बैंक का सी यह बनाएगा तो आशु खु आपना 1902 में हुई है और है इसका मुंबै में है तेक आपको इंपॉर्ण बात बता दो एक सीटी बैंक है जो कि इंटरनेशन लेवल पर वॉक करता है यह से सिटी बैंक इंडिया जो कि सिर्फ भारत में काम करता है ठीक है डिफ्रेंस जोनों के बीत में आपको पता होना च प्रत्रम लोका युक्त है इसलिए इंपॉरंट है आपके लिए और आपका जो सेगेंड लास्ट कोशन है कि किस बैंक ने राकेश मखीजा को नए अध्यक्ष चुना है तो राकेश मखीजा यह हाल ही में एक्सिस बैंक के नए अध्यक्ष बने है जो पिक्चर में दिखाई में अध्यक्ष बने है राकेश मखीजा जी और आखरी कोशन नोट कर लेजिए तो आखरी कोशन है हाल ही में एलाइसी के नए अध्यक्ष क्वाद यह जानते ही ना जिंदगी के साथ बहुत सुना होगा आप लोग ने उसके अध्यक्ष मेन है एम आर कुमार यह जो पिच् इसका मुंबई में है और स्थापना 1956 में है एमर कुमा कुछ इसके बारे में और यह थे आपके आज के टॉप 35 कोशन में मैंने सारे न्युक्तियों वाले कोशन डिसकस करें जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉरंट है बार बता रही हूं और जैसे मैंने शुरू में कहा दि मिलेगा ठीक है वहाँ पर देख लीजेगा उससे भी और जैसे कि स्टाटिक में कहा था कि लास्त में टेस्ट कोशन दूगी तो देखिए आपकर टेस्ट कोशन है कि भार्ग के पहले लोगपाल कौन बनी है वैसे तो यह कोशन मैंने आज के वीडियो में डिसकस नहीं किया आपको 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 वीडियो पसंद आता है आपको जानते हैं लाइक शेयर कमेंट जरूर करना जाल से जाल से शेयर केजिए आपके फ्रेंड्स के साथ ताकि वह भी बेनिफित ले सकें और हम आपसे मिलते हैं नेक्स लेक्शर में अगले टॉप 35 कोश्टिंस के साथ प् करना सथ तेंक यू